हेलो व्यूअर्स, welcome. मैं हूं वनीता। आज मैं बनाने जा रही हूं उपवास में खाई जाने वाली इडली। मैं केवल Sama के चावल से इडली बनाने जा रही हूं और sabudana का प्रयोग नहीं कर रही हूं, क्योंकि ज्यादातर घरों में या तो Sama के चावल अवेलेबल होते हैं या sabudana अवेलेबल होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो आपको मार्केट में जाकर sabudana या Sama के चावल दोनों खरीद कर लाने की जरूरत नहीं है। आपके पास जो भी चीज अवेलेबल है, या Sama के चावल या sabudana, आप किसी भी एक चीज से भी इडली इस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से Sama के चावल से बहुत अच्छी जालीदार इडली बन सकती है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं इडली बनाना।
इडली बनाने के लिए एक कप Sama के चावल लें और इसे एक मिक्सी में पीस लें। अगर आप अच्छे से पीस लेंगे तो भी चलेगा, अगर दरदरा पीसेंगे तो भी ठीक है। तो आप इसे पीस लें और एक बर्तन में ये सारा मटेरियल निकाल लें। ये देखिए, इस तरह से निकाल लें। अब इसमें आप एक कप दही डाल दें। दही डालने से ये बहुत सॉफ्ट बनेगी, तो एक कप दही आप ज़रूर डालें, दो चम्मच घी और साथ में स्वाद अनुसार आप या फिर आधा चम्मच इसमें नमक डालकर मिक्स कर दें और इसे कम से कम एक घंटे के लिए रेस्ट पर छोड़ दें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। जितनी ज़्यादा देर आप इसे रखेंगे उतनी ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। और मैंने पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने ज़्यादा दही का इस्तेमाल किया है। अगर आपका बैटर गाढ़ा हो तो थोड़ा और दही डाल लें। तो इसे एक घंटे के लिए मैं रख रही हूँ और एक घंटे बाद ये मटेरियल देखें, ये सॉफ्ट हो चुका है और इस कंसिस्टेंसी का हमें मटेरियल चाहिए। अब अगर आप सोडा नहीं खाना चाहते तो आप बिना सोडे के भी इडली खा सकते हैं। मैं आपको एक इडली बिना सोडे के बनाकर दिखाती हूँ किस तरह की इडली बनेगी अगर आप सोडा नहीं डालेंगे, क्योंकि कुछ लोग व्रत में सोडा प्रेफर नहीं करते। तो आप इस तरह से देखिएगा किस तरह से बनती है। तो एक कटोरी में मैंने पोर कर लिया है थोड़ा सा मटेरियल, एक ये पतीले में मैंने जाली रखी है। अगर आपके पास जाली ना हो आप एक कटोरी उल्टी कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी इसमें डाल दें और ऊपर ये कटोरी रखकर इसे गैस पर चढ़ा दें बस पाँच मिनट के लिए, वो भी स्लो आंच पर। ये देखिए, इसे ढककर रख दें और बस पाँच मिनट सफिशेंट है। पाँच मिनट बाद चेक करें। ये देखिए, ये इडली बन चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह की इडली बनी है। ये देखिए, इसे निकाल लें और बस एक चम्मच की सहायता से इसे निकाल लें।
ये देखिए, इस तरह की इडली बनेगी अगर आप सोडा नहीं डालेंगे। सोडा डालने से इडली थोड़ी सी ज़्यादा फूलेगी और जालीदार बनेगी। ये देखिए, इस तरह की इडली भी बहुत टेस्टी लगती है। तो अब हम एक बर्तन को या फिर सांचे को ग्रीस कर लेंगे। अगर आपके पास इडली स्टैंड ना हो तो आप कटोरी में भी बहुत अच्छी इडली बना सकते हैं। चार पांच कटोरी ले लें, उनमें थोड़ा थोड़ा मटेरियल पोर कर दें और पतीले में एक प्लेट उल्टी करके पानी डाल के उसे दस मिनट के लिए स्लो आंच पर रख दें। फ़िलहाल हम इस स्टैंड को ग्रीस कर रहे हैं और ग्रीस करने के बाद ये पतीला भी मैं रख रही हूँ गैस पे। बस एक कप पानी डाल रही हूँ। इसे फुल आंच पर मैं गर्म होने के लिए पानी को रख रही हूँ। और साथ में हम बैटर में जो हमने बैटर बनाया था उसमें दो चुटकी सोडा डाल रही हूँ। बस दो चुटकी सोडा डालने की ही ज़रूरत है क्योंकि हमने इसे एक घंटे के लिए रेस्ट पर भी रखा था। तो बस दो चुटकी सोडा डालने से ही बहुत अच्छी इडली बनेगी। ये देखिए, अब इस मटेरियल को आप थोड़ा थोड़ा करके सांचे में पोर करते जाएं इस तरह से। देखिए, अगर आपको बड़ी इडली चाहिए तो थोड़ा मटेरियल आप और भी डाल सकते हैं। इस तरह से आप ये सारा मटेरियल है जो थोड़ा थोड़ा करके इन छोटी छोटी कटोरियों में पोर करते जाएं। ये देखिए, कटोरी में भी बहुत अच्छी इडली बनती है सांचे के बिना भी। ये देखिए, इस तरह से आप रख दें और बस अब इसका, इसको कस दें, नट से कस दें। नट से उठाना थोड़ा आसान हो जाता है जब इडलीज पक जाती हैं तो बाकी चीज़ बहुत गर्म होती है, लेकिन नट से उठाना इजी हो जाता है, इसलिए नट ज़रूर लगाएं और बस पतीले में रख दें इसे दस मिनट के लिए कम आंच पे। आंच बिल्कुल कम रखिएगा, स्लो आंच पे। और दस मिनट बाद देखें ये इडलीज बन गई हैं। इसे हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, अब हम इसका नट खोल देते हैं। ये देखिए इस तरह से। और बस अब हम एक एक करके ये इडलीज निकाल लेंगे। एक प्लेट में निकालते जाएं सारी इडलीज। आप देखेंगे कि बहुत ही आसान, ये थोड़ा ध्यान से करें। देखिए कितनी जालीदार इडली बनी है और सॉफ्ट है और थोड़ी ज़्यादा फूली है सोडा डालने से। ये देखिए, ये मैंने बहुत छोटी छोटी इडलीज बनाई थी। ये देखो, बहुत ही अच्छी इडली बनी है, ये पूरी जालीदार इडली बनी है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी। ये देखिए, इस तरह की जालीदार इडली खाने में बहुत ही मज़ा आता है। इसे आप चटनी के साथ खा सकते हैं, दही के साथ खा सकते हैं, नारियल की चटनी के साथ खा सकते हैं। मैंने ये धनिया पुदीना और कड़ी पत्ता की चटनी बनाई है, टमाटर काफ़ी सारा डाला है। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कोई क्वेरी हो कमेंट करें, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस करें। तो अभी के लिए thank you very much.